Hello friends, welcome to MRK study. In this video talking about BARC top 50 important question Stipendiary training category 1 for diploma holder. Last video रहेगा ये, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कलेक्शन है इसमें, ठीक है। वीडियो को लाइक ज़रूर करना भाई, सभी के लिए मेहनत करी है मैंने। 50 क्वेश्चन है और लगभग लगभग 100 पेजेस हैं, ठीक है। टाइम लगेगा इसमें, इस वीडियो में लगभग लगभग टाइम लगेगा एक घंटा, एक घंटे से तो 1 आवर का वीडियो रहेगा लगभग लगभग, ठीक है। तो मैं पूरी कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी ख़त्म करूँ इसको, ठीक है। चलिए तो भाई सभी लोग तैयार रहिए, ठीक है। चलिए, और आंसर भी साथ साथ में बताते रहना है आपको, जो भी अगर आपको लगे तो आंसर आप बताते रहना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, टॉर्जनल रिजिडिटी। टॉर्जनल रिजिडिटी क्या होता है भाई? Also known as flexural rigidity, the product of modulus of elasticity and moment of inertia, the torque which develop unit twist per unit length and the product of shear modulus of moment of inertia. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा एक का सी, ठीक है। The torque which developed unit twist per unit length, ठीक है, ये हो जाएगा सी आंसर। यहाँ पे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे देखो मैं बता दूं, टी अपॉन जे जो हमारा फॉर्मूला होता है वो T upon J G theta upon T upon J tau upon R is equal to G theta upon L होता है, ठीक है। स्टिफनेस की बात करें, torque per radian twist is known as torsional stiffness. तो के बराबर होता है, के बराबर क्या होता है हमारा T upon theta is equal to G upon L हो जाएगा, ठीक है। The parameter G J is called torsional rigidity, ये ध्यान रखना, जी जे होता है वो टॉर्जनल रिजिडिटी होता है of the shaft. Torsional rigidity is also defined as the torque per unit length, angular twist per unit length, ठीक है। G J is equal to the T upon theta upon L होता है, तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट यहाँ पे है सब कुछ डेटा। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, if W is the angular speed of rotation and G is acceleration due to gravity, the height of H watt governor is expressed as. तो हाइट ऑफ वाट गवर्नर क्या हो जाएगा भाई, एच बराबर क्या हो जाएगा, ठीक है, एच बराबर जो होता है वो जी अपॉन ओमेगा स्क्वायर हो जाता है, ठीक है। तो एच बराबर जी अपॉन ओमेगा स्क्वायर कहाँ है भाई, ये है, ठीक है, पहला आंसर हो जाएगा। और एक फॉर्मूला क्या होता है भाई, एच बराबर आठ सौ पचानवे बटे एन स्क्वायर होता है, जो कि हाइट जो होता है inversely proportional to N square के होता है, ठीक है। एक मिनट रुकना, एन स्क्वायर के होता है, तो ये याद रखना, कुछ फैक्ट हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे गवर्नर आपको दिख रहा होगा, गवर्नर का फंक्शन क्या होता है आपको बताना है, ठीक है। आपको स्पीड के साथ साथ ये क्या करता है, फ्यूल को भी कंट्रोल करता है। यहाँ पे देखिए थ्रोटल वाल्व लगा हुआ है, ये वाल्व है थ्रोटल वाल्व, ठीक है। यहाँ से फ्यूल की सप्लाई जाती है, इस इस तरीके से फ्यूल की सप्लाई जाती है इंजन के अंदर। और ये गवर्नर है, इसमें बॉल लगी होती है, ठीक है। ये स्पिंडल कहते हैं इसको। ये भी कभी कभी ऐसे आ सकता है क्वेश्चन कि ये फिगर दे के और पूछ ले कि ये क्या है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। ये जो होती है वो स्लीव होती है, ये स्लीव है, ठीक है। यहाँ पे किससे जुड़ा होता है, तो बेवल गियर से जुड़ा होता है, ये ध्यान रखना, ठीक है। और कनेक्टेड होता है किससे, बेल क्रैंक लीवर से। चलिए और उसके बाद टाइप ऑफ गवर्नर देख लेते हैं। सेंट्रीफ्यूगल गवर्नर जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, एक तो पेंडुलम गवर्नर होता है, एक लोडेड टाइप गवर्नर होता है, जिसमें पेंडुलम में आता है वाट गवर्नर, ठीक है। और लोडेड टाइप में दो टाइप के गवर्नर आते हैं, जैसे मान लो हो गया एक, एक हो गया हमारा dead weight, dead weight governor हो गया, एक स्प्रिंग कंट्रोल गवर्नर हो गया, ठीक है। डेड वेट टाइप के गवर्नर दो टाइप के हो जाते हैं, पोर्टर गवर्नर हो जाता है, एक प्रोएल गवर्नर हो जाता है, ठीक है। Spring control governor four type में डिवाइड करे जाते हैं, Hartnell governor, Harting governor and Wilson Hartnell and Pickering governor. अब आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, अभी जल्दी से बताइए ग्रामोफोन जो होता है उसमें कौन सा गवर्नर यूज़ करा जाता है, जल्दी से बताइए, ठीक है, आंसर बताना, ठीक है सभी लोग। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अभी। लाइक जरूर करना सभी लोग, बहुत मेहनत से मैंने पीडीएफ बनाया है, आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम पे पीडीएफ मिलेगा लेकिन वो नाइन को मिलेगा, कब मिलेगा, नाइन डेट को, ठीक है। दस को एग्जाम है, आपको नौ को मिल जाएगा सुबह। देखो बारह को एग्जाम होना आपका, दिल्ली मुंबई में एग्जाम है और कहाँ पे है, चेन्नई में, दो सेंटर बनाए गए हैं। तो आपको बारह को एग्जाम है, लगभग दस को मिल, नौ या दस को मिल जाएगा पीडीएफ, ठीक है। Which of the following is not the Smith forging operation, बताइए इसमें से कौन सा स्मिथ फॉर्जिंग ऑपरेशन नहीं है, ऐसा पूछ रहा है। तो देखिए यहाँ पे देखो ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये नहीं है, ठीक है। तो चौथा आंसर हो जाएगा करेक्ट, ठीक है, जो कि स्मिथ फॉर्जिंग, फॉर्जिंग में नहीं आता है। फॉर्जिंग मतलब आप जानते हो कि भट्टी, भट्टी में अंदर क्या करते हैं, मटेरियल को मेल्ट करते हैं, उसके बाद उसको एक शेप दिया जाता है, ठीक है। चलिए तो स्मिथ फॉर्जिंग क्या होता है, the process involve heating the stock in the blacksmith, blacksmith लोहार होता है, हर्थ, हर्थ मतलब भट्टी होगी, then beating it over the anvil, मतलब क्या करते हैं एनविल के ऊपर उसको बीटिंग करते हैं, मतलब उसको पीटते हैं, ठीक है, उसको फिर शेप दिया जाता है। To get the desired shape the operation has to multi manipulate, manipulate the component in between the blows. The type of operation anvil are fullering, fullering होती है, फ्लैटिंग होती है, ब्लेंडिंग होती है, अपसेटिंग होती है, ये सारे जो होते हैं वो किस में आते हैं, स्मिथ फॉर्जिंग में आते हैं, ठीक है। और एप्लीकेशन ऑफ स्मिथ फॉर्जिंग कौन कौन से होंगी, it is the use for fabrication component like bolt, nut, key, tongue, ये सब किस में आ जाते हैं, फॉर्जिंग में। The agriculture tool like that fabricated by the smithy forging machine, तो एग्रीकल्चर वाले जो प्रोडक्ट होते हैं वो भी बनते हैं स्मिथ फॉर्जिंग से, ठीक है, देखा होगा आपने। चलिए तो अपसेटिंग क्या होती है भाई, अपसेटिंग देखिए, upsetting is the process of increasing the thickness of the bar. तो थिकनेस ऑफ द बार, ठीक है, जैसे मान लो ये एक, ये इस तरीके का बन गया, ठीक है, इस तरीके का, फिर इस तरीके का बन गया, ठीक, मैं बना रहा हूँ, ठीक है, कोशिश कर रहा हूँ बनाने की इस तरीके से, तो ये थिकनेस बढ़ रही है इसकी, ठीक है, दिख रहा है ना, थिकनेस बढ़ रही है, तो इसको हम क्या बोलेंगे, अपसेटिंग बोलेंगे। The pressure is applied the end of the bar, तो यहाँ पे इस तरीके से अप्लाई करा जाता है इसको प्रेशर को, ठीक है। Against the angle clamped in the position and hammering against in. तो यहाँ पे सेटिंग डाउन क्या होता है, सेटिंग डाउन में इट इज़ द दो प्रोसेस होते हैं, एक अपसेटिंग और सेटिंग डाउन, दोनों पता होना चाहिए। It is the process of local thinking down of the work piece, work pieces by hammering, ये हो गया, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, यहाँ पे एरिया बढ़ा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे एरिया बढ़ा रहे हैं, उसमें क्या करते हैं, एरिया घटाते हैं, ठीक है, तो डिक्रीज द लेंथ होता है। कास्टिंग में क्या प्रोसेस होता है, कास्टिंग तो आपको सभी पता है, ठीक है। कास्टिंग में क्या करते हैं अपन, यहाँ पे मोल्ड कैविटी होता है, उसके अंदर क्या करते हैं, मेल्टिंग, मेल्टिंग जो मटेरियल होगा उसको पोरिंग करेंगे, उसको डालेंगे अंदर, ठीक है, उसके बाद उसको शेप दिया जाएगा, तो कास्टिंग के अंतर्गत आता है वो। चलिए तो क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, in double helical gear the helix angle is, double helical gear में जो होता है हेलिक्स एंगल भाई कौन सा होता है बताइए। डबल हेलिकल गियर में हेलिक्स एंगल, मान लो ये एक डबल हेलिकल गियर बना रहा हूँ, ठीक है, तो हेलिक्स एंगल इस तरीके का बनता है, ये एंगल होता है थीटा, तो कितना होता है भाई, 45 का होता है, ठीक है, 45 का होता है। आंसर बताते रहा करो साथ साथ में, ठीक है। तो हेलिक्स एंगल जो होता है, it is the angle between the helix and the axial line, it is right circular cylinder on cone, ठीक है, ध्यान रखना हेलिक्स एंगल का डेफिनेशन है। Helix angle are selected to obtain a minimum overlap ratio and the provide good load sharing. Helix angle होता है वो पाँच से लेकर पैंतालीस तक होता है। The helix angle for single helical gear fall twelve to बीस, मतलब सिंगल हेलिकल गियर पूछा जाए अगर सिंगल हेलिकल गियर के लिए तो बारह से बीस तक होगा, एंड डबल हेलिकल के लिए पूछा जाए तो बीस से पैंतालीस होगा, ठीक है, ये लिखा हुआ है बीस से पैंतालीस, तो ध्यान रखना है इसको। चलिए तो नेक्स्ट देखते हैं, the thrust generated, thrust generated is also function of the helix angle, मतलब थ्रस्ट अगर जनरेट किया जाता है इसका फंक्शन होता है हेलिक्स एंगल का। And increase the helix angle increase the thrust, और हेलिक्स एंगल को हम बढ़ाएंगे तो क्या बढ़ता है, थ्रस्ट बढ़ता है, और दस this is increase the main reason for the lower helix angle in single helical gearing, ठीक है, याद रखना इसको, इंपॉर्टेंट है। चलिए तो हेलिक्स एंगल में देखिए ये टूथ है, मान लो ये आपकी लाइन जा रही है, देखो ये लाइन जा रही है ये इस तरीके की, तो ये हेलिक्स एंगल है जो कि कितना बनता है 45 का डबल हेलिकल गियर में, और 20 बनता है तुम्हारा पंद्रह से बीस के एयर फेयर में, ये बनता है सिंगल हेलिकल गियर में। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, plastic part are generally made by, plastic part जो होते हैं वो जनरली किससे बनते हैं ये आपको बताना है, जल्दी बताइए, जल्दी बताइए भाई। Investing casting, injection moulding, shell moulding and continuous casting. तो इंजेक्शन मोल्डिंग, ठीक है, इंजेक्शन मोल्डिंग में आपका क्या बनता है, प्लास्टिक पार्ट।
प्लास्टिक पार्ट बनते हैं इंजेक्शन मोल्डिंग में, ठीक है। इंजेक्शन मोल्डिंग में देख लेते हैं थोड़ा सा, देखो मैं डिफाइन कर रहा हूँ साथ साथ में थोड़ा सा, तो इसका मतलब ये नहीं है, मैं आपको पीडीएफ भी दे दूंगा, पढ़ लेना, ठीक है। बहुत सारे लोग ये कह रहे होंगे सर मुझे क्वेश्चन ही क्वेश्चन चाहिए, तो यार क्वेश्चन क्वेश्चन कराने से फिर दस लोग ये बोलते हैं कि आप डिफाइन नहीं करते हो, इसलिए, ठीक है। तो थोड़ा सा डिफाइन कर ले रहे हैं, फिर आगे मैं कर लूँगा। Injection moulding is a manufacturing process for producing part by injecting material into the mould. Injection moulding is use to create many things such a wire, spools, packaging, bottle, cap and chair and small table, storage containers and most other the plastic product and available today. देखो आपको दिखा दिया है, पैकेजिंग में होता है, बोतल कैप में होता है, चेयर्स में होता है, ये सारे इंजेक्शन मोल्डिंग में काम आते हैं, ठीक है। तो इंजेक्ट किया जाता है, इंजेक्ट किया जाता है मोल्ड से और उसके बाद शेप दिया जाता है डायरेक्टली। इन्वेस्टिंग कास्टिंग क्या होता है, इन्वेस्टमेंट कास्टिंग में क्या होता है, the investment casting process also called क्या बोलते हैं, लॉस्ट वेस्ट प्रोसेसिंग, ये भी आ जाता है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब कहता है कि इन्वेस्टमेंट कास्टिंग आल्सो कॉल्ड, तो ऑप्शन में दिया जाता है लॉस्ट वैक्स प्रोसेस, ठीक है। वैक्सिंग होता है मतलब इसमें क्या करते हैं, मोल्ड मतलब, अ, हर बार बेकार हो जाता है, ठीक है। Being with the production of wax replica, replica मतलब हूबहू उसका एक सेम पैटर्न होता है, patterns of the desire shape of the casting. It is the preferred where, uh, intricate shape are required like sewing, machining, uh, firearms, firearms and surgical, uh, and dental device, turbine blades and gear impulse and hand tools, crank and levers, ये सारे इन्वेस्टमेंट कास्टिंग से बनते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर देखिए सिक्स इंपॉर्टेंट है, find the magnitude of force exerted by the single of pulley. ये आपको फिगर दिख रहा होगा, ठीक है, इसमें बताइए, बताइए भाई। देखिए भाई यहाँ पे आपका दस का न्यूटन लग रहा है तो इस जगह पे भी दस का लगेगा, ठीक है, दस किलो जूल का नहीं, ये, ये यहाँ पे भी लगेगा दस का, ठीक है। और एंगल हमारा नाइन्टी का होगा, तो थीटा बराबर जब नाइन्टी रखेंगे तो यहाँ पे फोर्स का आपको पता है, रिजल्टेंट फोर्स का कि फॉर्मूला क्या होता है, अंडर रूट में R one square plus R two या फिर F one square plus F two square plus two F one F two cos theta. तो कॉस थीटा जो नाइन्टी होगा वो जीरो हो जाएगा, तो अंडर रूट में कितना हो जाएगा भाई, दस का स्क्वायर आप करोगे प्लस दस का स्क्वायर करोगे तो अंडर रूट में क्या हो जाएगा, सौ प्लस सौ, ठीक है। इसको अगर आप बाहर निकालोगे तो यहाँ पे भाई देखो कितना हो जाएगा, यहाँ पे तो दो सौ हो रहा है और दो सौ का अगर बाहर निकालोगे कितना हो जाएगा, दस रूट टू हो जाएगा, जो कि आंसर तो दे नहीं रहा है इसमें, ठीक है। इसको बताना भाई, करके बताना है इसको, ठीक है, इसको बताना कोई दिक्कत तो नहीं है इसके अंदर, सॉल्व करके बताना है इसको, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन बताइए, आंसर बताइए। The maximum tangential stress in a thick cylinder shell always the internal pressure acting on the shell, बताइए।
The maximum tangential stress in a thick cylinder shell is always the internal pressure, तो क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन, ठीक है, ग्रेटर देन हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the characteristic equation of gas P V is equal to N R T hold good for, तो क्या आंसर हो जाएगा भाई, P V is equal to N R T hold good, तो क्या हो जाएगा भाई, P V is equal to N R T, तो किसके लिए होता है ये, डायटोमिक गैस के लिए होता है, ठीक है, डायटोमिक गैस के लिए होता है, ध्यान रख लेना। और डायटोमिक गैस जो हो जाएंगी वो कौन सी हो जाएंगी, ओ टू है, जैसे एस टू है, हाइड्रोजन हो गया, एन टू हो गया, ठीक है, और सी ओ हो गया, ठीक है, और एयर भी हो जाता है डायटोमिक गैस में, ठीक है। तो ये चीज़ डायटोमिक गैस में आती हैं। और गामा की वैल्यू जहाँ पे जहाँ होती है वो 1.4 होती है, ठीक है, और ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना, गामा की वैल्यू 1.4 होती है। तो ये चीज़ हो गई। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, oxygen to acetylene ratio in case of neutral flame by weight. देखो मैंने वेल्डिंग का दो वीडियो कराए थे लास्ट में, ठीक है, ध्यान रखना है। वेल्डिंग जो मैंने, आ, BARC का दूसरा या तीसरा वीडियो कराया उसमें वेल्डिंग करा दिया है, ठीक है, तो वहाँ से देख लेना। अब ये बाई वेट पूछ रहा है, वैसे तो होता है बाई वॉल्यूम में वन रेशियो वन, लेकिन यहाँ पे थ्री रेशियो, यहाँ पे हो जाएगा आपका थ्री रेशियो वन, ठीक है, थ्री रेशियो वन। और न्यूट्रल फ्लेम के लिए N E U T R L, neutral flame, तो वन रेशियो वन होता है, ठीक है, वन रेशियो वन होता है। चलिए सिंपली जो वॉल्यूम में होता है वन रेशियो वन, बाई वेट में पूछा है तो थ्री रेशियो वन, ठीक है, ध्यान रख लेना, दोनों क्वेश्चन अलग अलग है। क्वेश्चन नंबर 10 देखिए, the in in the fluid particle moving in a zigzag way the flow is called. Zigzag way fluid particle, अब जैसे, जैसे मान लो देखो ये फ्लूइड पार्टिकल है, ऐसे करके टेढ़े मेढ़े जा रहे हैं, ठीक है, ऐसे करके, तो जिगजैग वे में हो रहा है, तो मतलब फ्लूइड पार्टिकल, अ, क्रॉस कर रहे हैं एक दूसरे को, तो इसको बोलेंगे टर्बुलेंट फ्लो, ठीक है, टर्बुलेंट फ्लो बोलेंगे। इंपॉर्टेंट, रेनॉल्ड्स नंबर क्या होता है, दो चार हज़ार से ज़्यादा होता है, ठीक है, रेनॉल्ड्स नंबर चार हज़ार से आर एन, ठीक है। चलिए तो लेमिनार फ्लो क्या हो गया, it is type of flow which is the fluid particle move along the well defined path. जैसे मान लो कि आपका ये है, ठीक है, तो ये ऐसे करके आपका ये, ये लेयर जा रही है इस तरीके से, तो ये इस तरीके से कोई भी फ्लूइड का पार्टिकल है या फिर कुछ भी है वो क्रॉस नहीं कर रहा है, ठीक है, क्रॉस नहीं कर रहा, straight and parallel, straight and parallel जा रहा है तो इसको हम बोलेंगे लेमिनार फ्लो। टर्बुलेंट फ्लो की बात करें तो टर्बुलेंट फ्लो में क्या है, it is the type of a flow which the fluid particle move zigzag way, ठीक है, the zigzag movement of fluid particle eddies formation take place which is the responsible for the high energy. अब देखो ये, ये पाइप है आपका, ठीक है, इस तरीके से बन गया, इस तरीके से, इस तरीके से बन गया, मैं बना रहा हूँ, ठीक है, थोड़ा ध्यान देना। ये ये हो गया, ठीक है, इसको हम क्या बोलेंगे भाई, ये फ्लूइड के पार्टिकल हैं, ठीक है, और ये ये इस तरीके से बबल्स बना दे रहे हैं इसमें। तो जैसे कभी बहुत तेज़ी से, अरे क्या हो गया, एक मिनट रुकना, ठीक है, बहुत तेज़ी से मतलब ये हो गया इस तरीके से, तो इसको हम टर्बुलेंट फ्लो बोलेंगे, ठीक है। फ्लो मतलब तेज़ी से होता है, जैसे आपने भंवर देखा होगा, एकदम से बहुत तेज़ी से उसमें पानी गिरता है तो फ्लूइड के पार्टिकल वो क्रॉस करते हैं एक दूसरे को, ठीक है। बबल फॉर्मेशन भी होता है और यहाँ पे हाई एनर्जी होती है यहाँ पे इस जगह पे, ठीक है। चलिए देखिए स्टडी फ्लो में क्या है कि when the fluid particle do not change with respect to time, मतलब फ्लूइड की जो प्रॉपर्टी है वो चेंज नहीं होती टाइम के रेस्पेक्ट में, then the flow is also steady flow, ठीक है। अनस्टडी फ्लो में क्या है, when the fluid particle change with the respect to time, time के साथ चेंज होती रहती हैं फ्लूइड की जो प्रॉपर्टी होती हैं, ठीक है, then the flow is known as unsteady flow. ध्यान रखना, ये कुछ डेफिनेशन आ जाती हैं एग्जाम में। रोटेशनल फ्लो में क्या बोलेंगे भाई, with when the fluid particle rotate about the their centre of mass, centre of mass के अकॉर्डिंग अगर हमारा रोटेट कर रहा है कोई भी फ्लूइड, ठीक है, तो हम रोटेशनल फ्लो बोलेंगे। The flow is liquid through a long pipe of constant diameter of a constant rate is steady from flow, ठीक है, ये चीज़ हो जाएंगी। चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर 11, वेल्ड स्पैटर इज. तो वेल्ड स्पैटर देखो क्या होता है, वेल्डिंग डिफेक्ट होता है, ठीक है। वेल्डिंग डिफेक्ट, जब हम वेल्डिंग करते हैं, ठीक है, वेल्डिंग जैसे हम कर रहे हैं, जैसे मान लो ये वेल्डिंग है, ठीक है, ये वेल्डिंग है, तो आपको दिख रहा होगा ये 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 आपको दिख रहे हैं ये गोल गोल, ठीक है, राउंड शेप का ये छोटा छोटा, ये क्या है, इसकी जो ड्रॉप्स होती है यहाँ पे जो वेल्डिंग की जो ड्रॉप्स होती हैं वो क्या है हमारा गिर जाती हैं किस पे, बेस मेटल पे, बेस मेटल, तो इसको हम स्पैटर बोलते हैं। तो वेल्डिंग डिफेक्ट होता है ये, ठीक है, ध्यान रखना। तो स्पैटर क्या होता है, an unitensional and deposit of weld metal in the shape of the small global globules of the job surface along the weld is known as spatter cause. तो कॉज क्या होता है भाई, and too high current setting, अगर हाई करंट है तो वेल्ड स्पैटर होगा, use the moisture effect electrode होगा तो होगा, रॉन्ग पोलरिटी होगी तो हो जाएगा, use of along arc and arc blow, तो ये इसके कारण हो सकते हैं, ठीक है। चलिए porosity of blow hole, porosity of blow hole क्या होता है, एक group of pin hole in the weld porosity. तो देखो यहाँ पे आपको पोरोसिटी दिखाई दे रहा है, आपको ये दिख रहा है इसमें छोटे छोटे पार्टिकल, ठीक है, इसमें पिन होल दिख रहे होंगे, पिन होल, ठीक है, इसको हम बोलेंगे पोरोसिटी, ठीक है। Hole in the weld blow hole are a cause by the gas being interfered, तो यहाँ पे ये चीज़ हो जाएंगी। उसके बाद देखिए यहाँ पे ब्लो होल्स, ब्लो होल्स मतलब देखो यहाँ पे आपको होल्स दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है, ये तो हम इसको बोलेंगे ब्लो होल्स, जो कि वेल्डिंग में एक डिफेक्ट है।
वेल्डिंग डिफेक्ट, ठीक है, वेल्डिंग डिफेक्ट है ये, ध्यान रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, very very most important question बारह, ठीक है, और आ सकता है। When the maximum clearance for the given shaft of the whole assembly, whole की असेंबली दी है, डायमेंशन ऑफ होल दे रखा है, डायमेंशन ऑफ शाफ्ट दे रखा है, ठीक है। तो हम देख लेते हैं भाई सारी चीज़ें, ध्यान से देखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे हम करेंगे, देखो जैसे अब देखो अपर लिमिट ऑफ शाफ्ट, अब समझना चीज़ों को, ठीक है। मैं शाफ्ट की पहले, सबसे पहले हम होल की बात करेंगे, ठीक है। तो upper, upper limit of shaft, sorry हम बात करेंगे होल की, थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है, इसमें क्वेश्चन में। तो अपर लिमिट ऑफ शाफ्ट, तो, अ, upper limit of hole, hole की बात कर रहे हैं हम सबसे पहले, तो कितना हो जाएगा बीस प्लस जीरो पॉइंट टू, ठीक है। तो कितना हो जाएगा यहाँ पे बीस, बीस पॉइंट टू, ठीक है, बीस पॉइंट टू हो जाएगा ना, बीस में अगर जीरो पॉइंट टू जोड़ेंगे तो बीस point two, upper limit of hole निकाल लिया, ठीक है। अब हम यहाँ पे निकालेंगे lower limit of hole, lower limit of hole. तो लोअर लिमिट ऑफ होल कैसे निकलेंगे भाई, बीस में से zero point zero point one घटा देंगे, ठीक है, सॉरी क्या करेंगे, प्लस है तो प्लस कर देंगे जीरो पॉइंट वन, ठीक है। तो बीस प्लस जीरो पॉइंट वन, ठीक है, तो कितना हो जाएगा बीस पॉइंट वन। तो ये चीज़ होगी। Upper limit of hole shaft की बात कर रहे हैं, upper limit of shaft, shaft की बात करेंगे तो शाफ्ट की केस कौन सा, नीचे वाला, तो बीस में जीरो पॉइंट जीरो जोड़ेंगे ये तो नहीं होगा, बीस पॉइंट जीरो तो बीस ही हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, बीस पॉइंट जीरो जीरो हो जाएगा। और यहाँ पे बात करेंगे डायमेंशन शाफ्ट में माइनस टू, तो ये हो जाएगा अपना उन्नीस पॉइंट आठ, ठीक है, lower limit, lower limit of shaft, ठीक है, इसको करना सीख लेना, ठीक है। तो इसमें कितना आ जाएगा, बीस में अगर हम माइनस का करेंगे इसमें जीरो पॉइंट टू, कितना है, जीरो पॉइंट टू ये ना, हाँ जीरो पॉइंट टू, तो कितना हो जाएगा हमारा उन्नीस पॉइंट नाइनटी पॉइंट एट, ठीक है, ये वैल्यू हो जाएगी। अब हमारा जो आंसर निकलेगा, ठीक है, क्या पूछा है उसमें, इसमें पूछा है तुम्हारा असेंबली, ठीक है। तो हमारा क्लियरेंस जो निकालेंगे, मैक्सिमम क्लियरेंस निकालेंगे, तो upper limit minus lower limit, ठीक है, मैक्सिमम क्लियरेंस निकालेंगे तो upper limit minus लोअर लिमिट। तो upper limit minus lower limit क्या हो जाएगा, बीस पॉइंट टू, ठीक है। बीस पॉइंट मैंने टू कौन सा लिया, बीस पॉइंट टू कौन सा लिया मैंने, ये वाला, ठीक है, ये वाला, ठीक है, अपर लिमिट ऑफ होल का। और माइनस करूँगा मैं उन्नीस पॉइंट आठ को, जो कि मैंने लोअर लिमिट ऑफ यहाँ पे लिया है कितना, देखो यहाँ पे लिया लोअर लिमिट ऑफ शाफ्ट। तो इस तरीके से करूँगा तो हमारा ज़ीरो पॉइंट फोर आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो हमारा ज़ीरो पॉइंट फोर कहाँ है भाई, ज़ीरो पॉइंट फोर, ये समझ में आ गया होगा। देखो करना सीख लेना, ठीक है, नहीं समझ में आया तो एक बार वीडियो देख लेना दोबारा पीछे करके और समझ लेना, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम नेक्स्ट देखें, question number thirteen, what is the type of a flow when a cylindrical vessel containing some of liquid is rotate about the vertical axis. क्या होगा इसको, अगर हमारा कोई भी फ्लो है वर्टिकल एक्सिस के अबाउट घूम रहा है, ठीक है, ये एक्सिस है और हमारा फ्लो है वो घूम रहा है, ठीक है, इस तरीके से, तो हम इसको क्या बोलेंगे, वर्टेक्स फ्लो, ठीक है, वर्टेक्स फ्लो बोलेंगे। चलिए तो वर्टेक्स फ्लो क्या हो जाएगा, the motion of a fluid a curved path known as vortex flow. When a cylinder vessel containing some liquid is rotating about it is vertical axis, the vortex flow will be followed by the liquid. Vortex flow कितने टाइप के होते हैं, टू टाइप्स के, जिसमें होता है फोर्स वर्टेक्स होता है, ठीक है, in the force vortex fluid move move on the curve under the influence of external torque. तो एक्सटर्नल टॉर्क लगाना पड़ता है इसमें, ठीक है, फोर्स वर्टेक्स में। तो फोर्स वर्टेक्स का फॉर्मूला होता है वी बराबर आर ओमेगा होता है, ठीक है, ध्यान रखना। और यहाँ पे फोर्स वर्टेक्स का जो एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, तो the flow the flow of water through the runner of the blade turbine and rotational of the water in the washing machine, ठीक है। तो ये फोर्स वर्टेक्स हो गई। वॉशिंग मशीन में जो हमारा वाटर होता है वो रोटेट करता है, किससे करता है, बाई पंप और मोटर के द्वारा, ठीक है। तो फोर्स वर्टेक्स हो गया। फ्री वर्टेक्स में देखिए क्या है, when the no external torque, मतलब कोई भी हमारा फोर्स नहीं लगाना पड़ता, ना टॉर्क लगाना पड़ता है। जैसे एग्जाम्पल क्या हो जाए, इसका वी बराबर कांस्टेंट होता है, वी आर बराबर कांस्टेंट होता है, the flow liquid through a hole. जैसे मान लो वॉश बेसिन होता है तुम्हारा, वॉश बेसिन, ठीक है, वॉश बेसिन में क्या होता है, इस तरीके से यहाँ पे इस तरीके से पाइप लगा होता है और यहाँ पे इस तरीके से एक वो लगा होता है। पानी जैसे अगर डाले डालेंगे तो ऐसे गोल गोल घूम घूम के इसमें जाएगा, तो वो फ्री वर्टेक्स है, ठीक है, अपने आप जा रहा है फ्री वर्टेक्स। कभी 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 नदी में देखा होगा, रिवर में, रिवर रिवर में आपने देखा होगा ऐसे ऐसे करके गोल गोल घूमता है पानी, ठीक है, तो वो क्या हो जाता है, फ्री वर्टेक्स है, उसमें कोई फोर्स नहीं लगाना पड़ रहा, ठीक है। <clears throat> Question number fourteen, when the turning long shaft on a lathe bending can be prevented by. Turning long shaft on a lathe bending can be prevented by, तो किस क्या आंसर होगा भाई, यूजिंग स्टडी रेस्ट, मतलब हम स्टडी रेस्ट का हम यूज़ करके हम किसी भी शाफ्ट को हम बेंडिंग करने से बचा लेते हैं, तो यूजिंग स्टडी rest, ठीक है। ये ध्यान रखना, शाफ्ट का, उसका लेथ मशीन का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्वेश्चन देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, using the Taylor tool life equation with exponent zero point five if the cutting speed is reduce by fifty percent, cutting speed को क्या कर रहा है fifty percent, the ratio of new tool life is original tool life, ठीक है। पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है आपको T two upon T one, ठीक है। तो देखो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे वैल्यू रखेंगे वी टू बराबर कितना, यहाँ पे आ, एक मिनट रुकना, देखिए यहाँ पे आ, हमारा एन बराबर जो देखा है वो कितना रखा है जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है, जीरो पॉइंट फाइव दे रखा है। वी टू बराबर जो दे रखा है आपको, दे रखा है zero point five V one, ठीक है। और आपको T one T one T two upon T one निकालना है, ठीक है, T two upon T one निकालना है। तो ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे एक फार्मूला हमारा क्या बनता है, हमने पेज भी नहीं लिया इस जगह पे, ठीक है ठीक है ठीक है। तो ये यहाँ तक लिख लिया आपने, ठीक है। अब मैं इसको क्या करूँगा, इसके बाद मैं आपको साफ़ करके यहाँ पे फिर से बता रहा हूँ, ठीक है। ये चीज़ हो गई, थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है, जगह नहीं है इसमें, पेज लिया नहीं है मैंने, तो यहाँ पे हम आगे कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा अपना, मैं देखो वी टी की power N is equal to V T की पावर एन, इस तरीके से रखोगे, ठीक है। तो टी टू अपॉन यहाँ पे T two upon T one हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा V one upon V two, ठीक है। ये सवाल अगर समझ में नहीं आया तो भाई बता ज़रूर देना, मैं कोशिश पूरी करूँगा, अगर नहीं आया समझ में तो मैं आपको क्लियर करूँगा दूसरे वीडियो में, ठीक है। तो V one upon V two, V one upon V two की जब वैल्यू निकालोगे ना तो दो आ जाएगी, ठीक है। दो की पावर हो जाएगा हमारा one point zero point five, zero point five हो जाएगा, ठीक है। और जीरो पॉइंट फाइव को सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पे दो की पावर दो, तो हमारा कितना आ जाएगा चार, ठीक है। तो चार आंसर रहेगा। आई मुझे लगता है कि आपको समझ में नहीं आया होगा, मैं लेकिन आप बताना ज़रूर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन अगर समझ में नहीं आया तो इसको हम दोबारा करवा देंगे, ठीक है, बोर्ड पर करवा देंगे या फिर सही से करवा देंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, what is the purpose of using auto collimator. तो ऑटो कॉलीमीटर आपको पता है, सभी को पता होगा, ऑटो कॉलीमीटर इस तरीके का मान लो एक ये होता है to measure the small angular dimension, ठीक है, to measure the small angular dimension, difference differences है, ठीक है, डिफरेंसेस। और यहाँ पे इन दिस ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, आपको देखा होगा, ठीक है, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है इस तरीके से, तो देखा होगा आपने, ठीक है। आपने ऑटो कॉलीमीटर पढ़ा होगा, जब आपने मेट्रोलॉजी पढ़ी होगी तब आपको आया होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, in the shell moulding, shell moulding casting in the moulding material use in, shell moulding में जो casting the moulding material use होता है वो क्या होता है भाई, फिनोलिक रीजन, ठीक है, फिनोलिक रीजन होता है। सी आंसर इसका हो जाएगा तीसरा। चलिए, और शेल मोल्डिंग का हम थोड़ा देख लेते हैं। It is the process in which sand mix with the thermosetting resin phenol formaldehyde is allow the come into the contact with the heated metallic pattern plate so that thin strong shell the mold is formed around the pattern. Application क्या रहेंगी? Cylinder are cylinders are cylinder heated the air cooled IC engine, automobile transmission part and cast tooth bevel gear and brake beam and radome hub and track roller. तो ये चीज़ें रहेंगे, ठीक है। इसमें तुम्हारा गियर ब्लैंक आ जाते हैं, चैन शेड ब्रेक ब्रैकेट आ जाते हैं, रेफ्रिजरेटर वॉल्व आ जाते हैं, प्लेट स्मॉल क्रैंक शाफ्ट आ जाती है। ये सारी चीज़ें आपकी बनेंगी किससे? शेल मोल्डिंग से, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखिए, it in which of the following welding process flux is fed separately, बताइए क्या करेक्ट आंसर होगा इसका। क्वेश्चन नंबर अठारह का सबमर्ज आर्क वेल्डिंग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अठारह का हो जाएगा सबमर्ज आर्क वेल्डिंग। तो सबमर्ज आर्क वेल्डिंग में देखो यहाँ पे क्या है, इलेक्ट्रिक वेल्डिंग जो होती हैं वो रेजिस्टेंस वेल्डिंग और आर्क वेल्डिंग दो टाइप की होती हैं। जिसमें रेजिस्टेंस वेल्डिंग आपको पता होना चाहिए किस टाइप की होती है। स्पॉट वेल्डिंग हो गई, सीम वेल्डिंग हो गई, प्रोजेक्शन वेल्डिंग हो गई, बट वेल्डिंग हो गई। बट वेल्डिंग दो प्रकार की, अपसाइड बट वेल्डिंग और फ्लैश बट वेल्डिंग, आपको पता होना चाहिए ये, ठीक है। आर्क वेल्डिंग कितने प्रकार की होती है? मेटल आर्क वेल्डिंग होगी, कार्बन आर्क वेल्डिंग होगी, एटॉमिक हाइड्रोजन वेल्डिंग होगी, यानी helium arc welding, argon welding होगी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए, और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हम देखेंगे nineteen, for machining ceramics glasses are plastics plastics which method is not applicable, ठीक है, बताइए भाई। तो मशीनिंग हम हम ग्लासेस में प्ले यहाँ पे प्लास्टिक्स में जो कर रहे हैं उसमें कौन सा मेथड यूज नहीं किया जाएगा? तो ईडीएम, ईडीएम नहीं करा जाएगा, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज मशीन होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ पे ये नॉन ट्रेडिशनल मशीनिंग प्रोसेस में आते हैं जिसमें मैकेनिकल आ जाता है, थर्मल आ जाता है और यहाँ पे केमिकल इलेक्ट्रोकेमिकल आते हैं। तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वाली इलेक्ट्रोकेमिकल जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो फुल फॉर्म ही याद कर लो अभी हाल फिलहाल में, ठीक है। सी एच एस एम होता है तुम्हारा, सी एच एस एम होता है केमिकल मशीनिंग, और फोटो केमिकल मशीनिंग होता है पी सी एम, और इलेक्ट्रोकेमिकल मशीनिंग होता है ई सी एम, ठीक है। ये चीज़ हो गई। मैकेनिकल की बात करें, मैकेनिकल में देखो यू एस एम होता है, अल्ट्रासोनिक मशीन बोलते हैं, वाटर जेट मशीन मतलब डब्ल्यू जे एम बोलते हैं, एब्रेसिव वाटर जेट मशीन मतलब ए डब्ल्यू जे एम बोलते हैं, and and ice jet machine मतलब आई जे एम बोलते हैं, ठीक है। ये चीज़ होनी चाहिए। थर्मल में देख ली, थर्मल में कौन कौन सा है, electric discharge machine, E D M बहुत इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग ई बी एम बोलते हैं, लेजर बीम वेल्डिंग एल बी एम बोलते हैं, and ion beam welding I B M, and plasma beam welding machining and P B M बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, एक बार पढ़ लेना इसको, ठीक है।
आ, हाँ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, what is the value of the taper angle provide in the draft allowance. तो ड्राफ्ट अलाउंसेस यहाँ पे कुछ हम अलाउंसेस देते हैं, जब हमारा पैटर्न होता है कि बालू में धंसा होता है तो हम थोड़ा सा अलाउंसेस देते हैं, टेपर अलाउंसेस, ठीक है। तो अलाउंसेस का मतलब छूट होती है, पैटर्न ड्राफ्ट आपको दिख रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे देखो ये आपको जगह दिख रही है, इसको हम इंक्रीज में क्लियरेंस बोलते हैं, क्लियरेंस या फिर अलाउंसेस, ठीक है। तो कितनी देते हैं वो आपको बताना है, क्या देते हैं भाई बताइए। क्वेश्चन नंबर बीस का जीरो से तीन, ठीक है, चार भी दे रखा था, फोर डिग्री भी दे रखा होता है, ठीक है, फोर डिग्री भी आंसर होता है इसका, तो ये आंसर हो जाएगा ये। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, what does we present, we represent the conventional abrasive wheel given by the इतना, ठीक है। तो फिफ्टी वन, ठीक है, फिफ्टी वन, तो इसमें देखो वी प्रेजेंट, तो वी भाई क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, ओके, वी हो जाएगा हमारा यहाँ पे बॉन्ड टाइप, ठीक है, बॉन्ड टाइप होगा। अगर आपने मेरा अगर वो वाला वीडियो देखा है, अगर ये वाला क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है ना, तो आप क्या करना, grinding by MRK study डालना, ठीक है। Grinding by MRK study production का बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, वहाँ से एक दो क्वेश्चन जरूर मिलेगा आपको, ठीक है। <clears throat> तो मैं यहाँ पे <clears throat> मैं यहाँ पे एक चीज़ पूछ रहा हूँ, ए का मतलब क्या है, आप यहाँ पे ए का मतलब बताएंगे, ठीक है, सिक्सटी का भी मतलब बताएंगे कि भाई सिक्सटी का मतलब क्या है यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे के का भी मतलब बताएंगे। तीन चीज़ आपको मैं पूछ रहा हूँ इस क्वेश्चन से, कौन ट्वेंटी वन से आपने अगर पढ़ाई करी है, मेरी वीडियो अगर देखे हैं तो आप पक्का बताओगे यहाँ पे कि ए का मतलब क्या है, सिक्सटी का मतलब क्या है, के का मतलब। नहीं आ रहा हो तो भाई कमेंट बॉक्स में बता जरूर देना कि सर ट्वेंटी वन का आंसर हमें डिटेल में बता दो। ये ग्राइंडिंग व्हील का क्वेश्चन है और इसको डिटेल में आना चाहिए, नहीं आ रहा है तो आपको मैं वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। वीडियो में बस पाँच मिनट का वीडियो होगा, वहाँ पे एक चीज़ क्लियर हो जाएगी आपको एक मिनट में, ठीक है। ग्राइंडिंग से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। देखो हाई लेवल का क्वेश्चन होता क्या है कि आप पढ़ते तो हाई लेवल का है, लेकिन हाई लेवल का नहीं आता, छोटे छोटे क्वेश्चन आ जाते हैं, फिर वहीं रह जाते हो। चलो तो ये चीज़ हो गई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिए, the ratio of aluminium and iron oxide the thermite welding, ठीक है भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे एल्यूमिनियम जो होता है वो थ्री होता है, थ्री रेशियो वन हो जाएगा, ठीक है। आयरन ऑक्साइड यहाँ पे वन लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा। थर्मेट वेल्डिंग क्या होता है, थर्मेट वेल्डिंग हमारा रेल स्ट्रक्चर में, रेल स्ट्रक्चर, ठीक है, रेल की जो पटरियाँ होती हैं, जैसे रेल की पटरी यही है, तो दो जॉइंट लगाने के लिए आपको देखा होगा, ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे वेल्डिंग करी जाएगी, तो ये हो जाएगा तुम्हारा थर्मेट वेल्डिंग, जो कि रेशियो जो होता है वो होता है aluminium oxide and iron oxide, ठीक है। <clears throat> आवाज़ थोड़ी चेंज हो गई है।
बड़ा वीडियो हो सकता है, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ। वीडियो लाइक ज़रूर करना भाई, बहुत मेहनत से वीडियो बनाया मैंने आपके लिए लास्ट टाइम पे। और पचास क्वेश्चन का इसलिए बनाया कि दस दस क्वेश्चन लेके आ रहा था मैं रोज़ रोज़ डेली डेली, थोड़ा सा मुझे भी सही नहीं लग रहा था। और मैं सभी के लिए मेहनत ज़रूर करता हूँ मैं, लेकिन सब्सक्राइबर इतने कम हैं। मैं आपको टारगेट देता हूँ भाई बीस हज़ार सब्सक्राइबर करवा दो, जल्दी से करवा दो, ठीक है। बीस हज़ार का हम टारगेट रख रहे हैं अभी हाल फिलहाल में, उसके बाद हम आगे रखेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ आप सभी लोग सब्सक्राइब जरूर करना चैनल को, ठीक है। पीडीएफ में प्रोवाइड करता हूँ, आप टेलीग्राम पे जाना, पीडीएफ भी आपको मिलती रहेंगी, ठीक है। नहीं मिलेगी पीडीएफ मुझे बताना ज़रूर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए, in electric resistance welding voltage required by heating, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रेजिस्टेंस वेल्डिंग होता है, देखो रेजिस्टेंस वेल्डिंग में सबसे पहले फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। फॉर्मूला कौन सा था, आई स्क्वायर आर टी, ठीक है, आई स्क्वायर आर टी, ठीक है। ये आर आ जाए तो आपको ये करना है, आई स्क्वायर आर टी हो गया। और six to ten voltage use करे जाते हैं, ठीक है, six to ten voltage use करें, ठीक है। चलिए, तो रेजिस्टेंस वेल्डिंग में देखो यहाँ पे ये सबसे पहले स्पॉट वेल्डिंग का है, ठीक है। स्पॉट वेल्डिंग में देखो क्या होते हैं, दो इलेक्ट्रोड होते हैं, ठीक है, ये इलेक्ट्रोड हैं, दोनों इलेक्ट्रोड हैं, ठीक है, फिक्स इलेक्ट्रोड है, यहाँ पे फिक्स होते हैं ये। और यहाँ पे ये वेल्डिंग होती है उस तरीके की होती है, आपको दिख रहा होगा ये तरीके की। तो welding nugget after welding after, तो मूव ये ये वाला फिक्स है नीचे वाला, ये नीचे, और ऊपर वाला क्या होता है, मूवेबल होता है, ठीक है। वर्क पीसेस ये रखा हुआ है आपका, और यहाँ पे छोटा सा स्पॉट बन जाता है जो कि इसमें दिखाया गया है, ठीक है, देख सकते हो। तो स्पॉट वेल्डिंग बोलते हैं, स्पॉट स्टेप डाउन। और इसमें देखो स्पॉट वेल्डिंग में जो कौन सा ट्रांसफार्मर यूज़ करा जाता है, तो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज़ करा जाता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी ध्यान रखना है। और single phase line supply use करी जाती है, ठीक है, ये चीज़ होगी स्पॉट वेल्डिंग में। और यहाँ पे आ, क्या होता है, zero zero point three M M की प्लेट में हम यूज़ करते हैं, जीरो पॉइंट थ्री से लेकर जीरो पॉइंट फाइव फाइव, ठीक है, पाँच एम एम तक की कुल मिला के। तो ये होगी। अब ये होगी सीम वेल्डिंग, ठीक है, कौन सी है भाई, सीम वेल्डिंग होगी, जिसमें क्या होता है, दो रोलर होते हैं, आपको दिख रहा होगा ये रोलर हैं दोनों, और ये आपकी प्लेट है ना, कोई भी प्लेट है उसमें पा, पास कराई जाती है। तो देखो इस जगह पे देखो ये वेल्डिंग हो रही है, ठीक है। वेल्डिंग कैसे होती है भाई, इस इस तरीके से, तो यहाँ पे इस तरीके से, इस तरीके से वेल्डिंग हो रही है अंदर, ठीक है। ओवरलैपिंग वेल्ड्स बोलते हैं, ये वर्क पीसेस है, और इसमें भी स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज़ करा जाता है, इसको हम बोलते हैं सीम वेल्डिंग व्हील, ठीक है। और यहाँ पे प्रोजेक्शन वेल्डिंग है, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ठीक है, P R O J E C T I N, projection welding. Projection welding में क्या हो जाएगा भाई, देखो प्रोजेक्शन का मतलब होता है यहाँ पे इस तरीके से, इस तरीके से, दिख रहा है, ये शेप आपको दिख रहा होगा इस जगह पे, देखो गौर से, इसको मतलब बोलते हैं प्रोजेक्शन, ठीक है, प्रोजेक्शन बोलते हैं। और यहाँ पे कंपोनेंट्स हो गया ये दोनों, अपर प्लेट ये हो गया, लोअर प्लेट हो गया, दोनों को क्या करेंगे, पुश करेंगे, ठीक है, वेल्ड नगेट, तो पुश करेंगे तो इस तरीके से यहाँ पे क्या हो जाएगी, यहाँ पे वेल्डिंग हो जाएगी, देखो ये दिख रही है वेल्डिंग। चलिए तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे ट्वेंटी फोर, देखो ट्वेंटी फोर का आपको आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है, नहीं आए तो मुझे पूछ लेना, मैं आपको आंसर बता दूंगा, ठीक है। A wire of eighteen M M diameter is drawn with the degree of drawing equal to zero point thirty six, find the percentage reduction is diameter. देखो यहाँ पे डिस्प्ले पे हो नहीं पाता है तो मैं आपको कॉपी पे कराऊंगा क्वेश्चन, ठीक है। जो भी नहीं आए क्वेश्चन मुझे बताना, और कोशिश करना कि खुद करने की कोशिश करना एक बार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, an example of solid state welding. Solid state welding कौन सी होगी इसमें से बताइए, तो यहाँ हो जाएगी एक्सप्लोसिव वेल्डिंग, ठीक है, एक्सप्लोसिव वेल्डिंग हो जाएगी, जो कि तीसरा आंसर है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, which of the following is the softest abrasive. Abrasive देखो ग्राइंडिंग व्हील से बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे, मैं बता रहा हूँ, बहुत सारे क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, कोशिश है मेरी कि आ सकते हैं। तो ग्राइंडिंग व्हील का आप वीडियो ज़रूर देखिएगा, उसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर दूंगा, ठीक है। नहीं अगर मिले तो आप मुझे कमेंट में एक मैसेज ज़रूर कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे सॉफ्टेस्ट जो है वो A L two O three हो जाएगा, ठीक है, A L two O three. तो यहाँ पे देखो A L two O three material जो कि प्रॉपर्टी कौन सी है भाई, इसकी जो हार्डनेस होती है वो इक्कीस सौ होती है एच के में। Use of the grinding steel high strength alloy, इसके लिए यूज़ करा जाता है A L two three. Silicon carbide इसमें ये चौबीस सौ होता है इसका हार्डनेस, और use the grinding cast iron and aluminium brass के लिए यूज़ करा जाता है ये, ठीक है। और यहाँ पे डायमंड का अगर यूज़ करा तो छः सौ छः हज़ार होता है। Hardness material use for grinding for glasses, ceramic, cemented carbide tools के लिए यूज़ करा जाता है हम डायमंड का, ठीक है, मटेरियल। चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखेंगे, the blanking operation of a clearance provide is. तो ब्लैंकिंग ऑपरेशन में जो क्लेंस प्रोवाइड करी जाती है ऑन पंच पे करी जाती है, ठीक है, पंच पे करी जाती है। तो ब्लैंकिंग मतलब समझ, जैसे प्लेट में आपको ब्लैंकिंग करनी है, ठीक है, ये पंच है हमारा इस तरीके, तो पंच पे हमारा क्या कराया जाता है, क्लेंस प्रोवाइड करा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, a process in which the particle of a powder are blending together by pressure heating to temperature below its melting point is called. क्या बोलेंगे इसको, सिंटरिंग बोलेंगे। देखो कोई भी पाउडर है, ठीक है, ये पाउडर है आपका, ये पाउडर है, दोनों को अगर मिक्स कर रहे हैं, ठीक है, क्या रहा है, a powder are binding together, और बाइंड कर रहे हैं इस जगह पे, क्या कर रहे हैं, बाइंड कर रहे हैं, प्रेशर हीटिंग, प्रेशर हीटिंग लगा के, ठीक है, प्रेशर हीटिंग लगा के बाइंडिंग, बाइंडिंग कर रहे हैं एंड टेम्परेचर के साथ, तो इसको हम सिंटरिंग बोलेंगे। ये पाउडर मेटलर्जी का क्वेश्चन है, ठीक है, पढ़ा होगा पाउडर मेटलर्जी पढ़िए, देखिए आपको पता चलेगा ये चीज़ें। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, देखो ज़्यादा बड़ा अगर डिटेल में मैं बताऊंगा सारे क्वेश्चन को तो बहुत बड़ा वीडियो बनेगा, पचास क्वेश्चन का दो तीन घंटे का बन जाएगा। तो इसीलिए मैं दस दस क्वेश्चन लेके आता हूँ जिससे एक सही तरीके से समझ में आए चीज़ें, ठीक है। चलिए, the metal pattern are compare to the wooden pattern required less. तो metal pattern are compare to wooden pattern, तो वुडन मेटल पैटर्न होता है वो ज़्यादा चलता है, ठीक है। बताइए, ड्राफ्ट अलाउंसेस इसमें ज़्यादा देंगे, ठीक है, ड्राफ्ट अलाउंसेस यहाँ पे देंगे मेटल पैटर्न में। चलिए क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, in DC welding the straight polarity electrode negative result. DC welding में क्या करते हैं, स्ट्रेट पोलरिटी जो होती है इसमें इलेक्ट्रोड निगेटिव रखा जाता है, तो रिजल्ट क्या होता है भाई बताइए, क्या होता है, smaller welding pool, smaller welding pool होता है इसका रिजल्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए, hollow casting with thin wall can be made by pressure process of, hollow casting with thin wall wall ठीक है, can be made by process, तो किससे हो जाएगा भाई, ये स्लश कास्टिंग का, ठीक है, स्लश कास्टिंग का। क्वेश्चन नंबर स्लश कास्टिंग देखो, slush casting in a variation of a para, यहाँ पे permanent mould process in which the metal is permitted to remain in the mold only until a shell of the desired thickness has formed. The mold is taken inverted and the remaining liquid of poured out and use of hollow thin casting. Hollow thin casting के लिए यूज़ करी जाती है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। चलो क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए, jolt machine is used for, jolt machine figure नहीं लेके आ पाया, लेकिन इसका आंसर क्या हो जाएगा बताइए, मोल्डिंग, ठीक है, मोल्डिंग में यूज़ करी जाती है जोल्ट मशीन। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए, zipper as a surface defect occurs in, zipper जो होता है एक सरफेस डिफेक्ट है, इस किस में होता है भाई बताइए, रोलिंग प्रोसेस में, ठीक है, रोलिंग प्रोसेस में होता है एक सरफेस डिफेक्ट जो कि है जिपर। नया क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखिए, in orthogonal metal cutting speed two M M per second, depth of cut zero point five M M, if chip thickness zero point seven five M M, the chip velocity in will be. देखिए क्या आंसर होगा इसका, चलो करते हैं इसको, ठीक है। वी सी वी बराबर जो हो जाएगा वो टू मीटर पर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। डेप्थ ऑफ कट कितना है, depth of cut, depth of cut कितना है, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव और टी टू, टी टू आपको दिखा है जीरो पॉइंट सेवन फाइव और टी वन है ये, ये टी वन है जीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे एक, एक यहाँ पे इक्वेशन जो बनती है वो क्या हो जाएगी, यहाँ पे T one, T one B one V और टी टू बी वी। तो T one upon T two and V upon V. यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको क्या करना है, वी सी आपको निकालना है। तो यहाँ पे देखो टी वन जो देखा है आपको जीरो पॉइंट फाइव जीरो देखा है, फाइव जीरो, ठीक है। टी टू दे रखा है वो कितना दे रखा है, ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट सेवन, एक minute, seven five is equal to यहाँ पे हो जाएगा V C by two, two J, ये इसका वी का वैल्यू जो रखा है वो दो दे रखा है, ठीक है, क्वेश्चन में दे रखा है दो, ये देखो। तो यहाँ पे हम जब सॉल्व करेंगे, देखो यहाँ पे अगर पॉइंट हटाओगे आप, पॉइंट हटाओगे तो ज़ीरो करोगे, यहाँ पे ऊपर कितना है पचास हो जाएगा, ठीक है, पचास हो जाएगा ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो जाएगा तुम्हारा वी सी बराबर, वी सी बराबर हो जाएगा चार बटे तीन, कोशिश करना करने की, तो वी सी बराबर हो जाएगा हमारा वन पॉइंट थ्री थ्री, कोशिश करना करने की, ठीक है, इसको सॉल्व करना डेटा को। उसके बाद तो हमारा जीरो पॉइंट क्या हो जाएगा, वन पॉइंट थ्री थ्री पहला आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिए, which of the following statement is correct in the grinding wheel selection. Grinding wheel selection के लिए कौन सा होगा भाई बताइए? Hard grade for soft material, ठीक है, हार्ड ग्रेड होता है, एक मिनट ये नहीं है, गलत हो गया, hard grade for soft material तीसरा आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए factor of affecting the selection grade, hard material जो यूज़ होता है वो सॉफ्ट व्हील के लिए होता है, सॉफ्ट मटेरियल होता है वो हार्ड व्हील के लिए होता है, great area of contact soft soft wheel and low wheel surface speed and hard wheel, ठीक है। तो ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, पॉइंट है ये सारे। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, is widely use in tool steel because the tool will maintain its hardness even the red hard red heat. तो रेड हॉटनेस, रेड हार्डनेस, ये सारी चीज़ें रेड हॉटनेस ऐसे दे तो बस सीधे सीधे टंगस्टन लगा देना, ठीक है, टंगस्टन इंपॉर्टेंट है फॉर रेड हॉटनेस, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सैंतीस, which of the which of the following which of the following correct sequence of a crystal structure with the respect to percentage of voids, S C C simple cubic cell and F C C face centred cubic and B C C body centred cubic. क्या आंसर रहेगा इसका बताइए? F C C, B C C, S C C, ठीक है, ये हो जाएगा आंसर आपका दूसरा, दूसरा आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं आपको सीधे ओरली बता दे रहा हूँ इंपॉर्टेंट क्या है। देखो बी सी सी और एफ सी सी और एच सी पी ये मटेरियल साइंस के पॉइंट हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बी सी सी होता है body centre cubic, F C C होता है face centred cubic and H C P होता है हेक्सा hexagonal close pack, ठीक है, ये चीज़ हो गई। सुनना ज़रा ध्यान से। बीसीसी में कोऑर्डिनेशन नंबर होता है आठ होता है, नंबर ऑफ एटम होता है वो दो होता है, एंड एट, यहाँ पे एटॉमिक फैक्टर अगर बात करें तो सिक्सटी एट परसेंट होता है, ठीक है, याद कर लेना इसको, मैंने बहुत बार बता चुका हूँ। एफ सी सी मतलब फेस सेंटर्ड क्यूबिक में जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो बारह होता है, नंबर ऑफ एटम होते हैं चार होते हैं, ठीक है, यहाँ पे। और एटम ऑफ यहाँ पे पैकिंग फैक्टर जो होता है वो चौहत्तर परसेंट होता है, सेवेंटी फोर परसेंट होता है। ऐसी एच सी पी में देखो कोऑर्डिनेशन नंबर बारह हो गए, number of atom per unit cell हो गया छः, सिक्स हो गया, एंड एटमिक पैकिंग फैक्टर हो गया वो सेवेंटी फोर परसेंट हो जाता है। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आते हैं इससे। देखो what are the main constituents constituents of Babbitt metal use for the industry, भाई तो यहाँ पे क्या आंसर होगा इसका, कॉपर टिन एंटीमनी, ठीक है, कॉपर टिन एंटीमनी पहला आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए when two more metal are mix together to form metal is also called alloy बोलते हैं, ठीक है। बेबिट मेटल जो होता है वो Babbitt metal is soft white non ferrous alloy that is use for providing bearing surface, तो बियरिंग सरफेस में इसका यूज़ करा जाता है। Babbitt metal also has property that help it reduce friction which is make to good material for using in a plain bearing. तो ये बियरिंग जो होती है, जो हमारी जनरल बियरिंग होती है, जनरल बियरिंग, ठीक है, परपेंडिकुलर शाफ्ट परपेंडिकुलर लोड को बियर करती है, तो उसमें यूज़ करा जाता है बेबिट मेटल। तो Babbitt metal is tin lead base alloy होता है, ठीक है। चलिए tin base tin base alloy metal क्या हो गया, it is constant and tin हो गया हमारा अट्ठासी परसेंट हो गया, एंड एंटीमनी हो गया हमारा आठ परसेंट, एंड यहाँ पे कॉपर हो जाएगा फोर परसेंट, ठीक है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है भाई, पढ़ लेना इसको। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे नाइनटीन थर्टी नाइन देखिए, iron carbon phase diagram is a, तो आयरन कार्बन फेज डायग्राम जो हुआ है वो क्या हो जाएगा भाई, बाई बाइनरी फेज डायग्राम होता है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, देखा होगा आयरन कार्बन डायग्राम, <clears throat> डिप्लोमा वाले हैं सभी, बाइनरी फेज डायग्राम बोलते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए, the iron produce in blast furnace, क्या होता है भाई, पिग आयरन होगा, ठीक है, करेक्ट आंसर है पिग आयरन। और हमारा दो परसेंट से ज़्यादा अगर होगा तो हमारा, जैसे कार्बन होता है दो परसेंट से ज़्यादा तो हमारा क्या बनता है, आयरन बनता है, ठीक है, ये बहुत बार बता चुका हूँ। तो हमारा कार यहाँ पे आयरन की कैटेगरी दो परसेंट से कम होता है तो क्या बन जाता है हमारा, स्टील में आ जाता है। तो यहाँ पे देखिए, select the thermodynamics defect from the option given below. Thermodynamics defect पूछ रहा है, तो मैंने देखो <clears throat> डिफेक्ट आपको याद करने पड़ेंगे। थर्मोडायनेमिक डिफेक्ट हो गया पॉइंट डिफेक्ट, ठीक है, पॉइंट डिफेक्ट हो जाएगा। चलिए, और भी बहुत सारे स्टोमेट्रिक डिफेक्ट होता है, फ्रैंकलाइन डिफेक्ट होते हैं, स्कॉटी डिफेक्ट होते हैं, ये सारे मटेरियल साइंस के क्वेश्चन है, तैयार करना। <clears throat> देखिए यहाँ पे एक्सप्रेसिंग डायमेंशन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई।
तो ये डायमेंशन आपको दे रखा है अठारह, eighteen point three, upper limit minus zero point zero zero, lower limit plus zero point zero two. ये कह रहा है क्या है ये, यूनिलैटरल टॉलरेंस है, बायलैटरल टॉलरेंस है, लिमिट टॉलरेंस है एंड ऑल ऑफ ऑप्शन। बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं इसको बताऊं। देखो ये है हमारा यूनिलैटरल टॉलरेंस। अब समझिए एग्जाम्पल से। देखो फॉर एग्जाम्पल आपको देख रहा है ये वाला 18.3 की पावर है plus zero point zero five upon नीचे है लोअर लिमिट 0.05, ठीक है। तो ये अपर लिमिट जो है ये हो जाएगी हमारी अठारह point thirty five and lower limit हो जाएगी हमारी अठारह पॉइंट टू। तो इसका मतलब होगा बाईलेटरल टॉलरेंस, मतलब दोनों तरफ आपका दे रखा है, कुछ वैल्यू दे रखी है दोनों तरफ, तो इसको हम बोलेंगे बाईलेटरल टॉलरेंस। इस वाले केस में देखिए, इसको साफ कर दे रहा है, इस वाले केस में देखिए, इस वाले केस में, इस वाले केस में देखिए क्या है, 18.3 की जो अपर लिमिट है वो 0.00 है, मतलब एक साइड में 0 0 है, एक साइड में हमारा प्लस पॉइंट जीरो टू है। तो इसका मतलब होगा हमारा यूनिलैटरल टॉलरेंस, मतलब एक साइड में अगर 0 0 दे रखा होगा तो दूसरी साइड में कुछ भी वैल्यू दे रखी हो, कहीं भी दे रखी हो, चाहे ऊपर या नीचे, अपर लिमिट दे रखा हो चाहे लोअर लिमिट, एक साइड में वन साइड में हमारा होगा 0 0 वैल्यू, तो हम उसको बोलेंगे यूनिलैटरल टॉलरेंस, ठीक है। चलिए, और टॉलरेंस जो होती है वो भाई, अ, अपर लिमिट, हम्म, हम्म, टॉलरेंस जो होती है वो upper limit minus lower limit होती है, ठीक है, ये तो सबको पता होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 43 देखिए, a shaft and hole pair is designated as a fifty S seven seven D eight, this is assembly constitutes. तो ये कुछ वैल्यू दे रखी है, अब इसमें पहचानना तो मुश्किल है, इसका बहुत बड़ा एक सॉल्यूशन है, इसको मुझे समझाना पड़ेगा आपको बाद में, ठीक है, बताना ज़रूर, जो क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहे हैं उसको बताना मैं, लेकिन डायरेक्ट आंसर बता रहा हूँ मैं। इसका आंसर हो जाएगा क्लेंस फिट, ठीक है, 43 का हो जाएगा क्लेंस फिट। 44 का देखिए, what is the method use for evaluating the surface finish, क्या हो जाएगा, peak to valley high height method, average roughness method, form factor method, all of option. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा all of option. Question number 45 देखिए, the surface roughness on drawing represent. तो सरफेस रफनेस जो होती है हम ट्रायंगल से हम वो करते हैं मेजरमेंट, ठीक है, ड्राइंग से मतलब ड्राइंग पे हम दिखाते हैं, वो ट्रायंगल से दिखाते हैं सरफेस रफनेस को। और यहाँ पे 46 देखिए, go and not go gauge must fulfil principle, कौन सा प्रिंसिपल होता है भाई go and not go gauge का, बताइए। यहाँ पे टेलर्स हो जाएगा, ठीक है, टेलर्स प्रिंसिपल हो जाता है, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर हम 47 देखिए, feeler gauge are use to, feeler gauge किस लिए होता है, all the option, check the set the spark plug gap, ठीक है, ये भी सही है, check the measurement of bearing clearance, ये भी ठीक है, check the gap between the mating part, ठीक है, तो all of option are correct हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, the algebraic difference between the maximum limit and the basic size is called, क्या बोलते हैं भाई? मैं सब करा चुका हूँ, ठीक है, अच्छी तरीके से। मेट्रोलॉजी के मैंने क्वेश्चन कराए हैं शॉर्ट वीडियो में, आप वीडियो देखते नहीं हो इसलिए थोड़ा सा आपको पता नहीं है। तो क्या हो जाएगा भाई बताइए? अपर डाइवेशन, करेक्ट आंसर हो जाएगा भाई अपर डाइवेशन, ठीक है, अपर डाइवेशन बोलते हैं इसको। तो ये यहाँ पे पचास क्वेश्चन नहीं, फोर्टी एट ही है, कोई दिक्कत ना, टाइपिंग नहीं हो पाई है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे यहाँ पे क्या करना है भाई, फाइनली आपको साथ देना है भाई हमारा, सब्सक्राइब ज़रूर करना है चैनल को सभी लोगों को, ठीक है। बहुत ही उम्मीद रहती है आपसे, मैं कोशिश पूरी करता हूँ। और मेरे वीडियो मेरे चैनल पे ज़्यादातर आपको क्वेश्चन आंसर ही मिलेंगे। आपको अगर प्रैक्टिस करनी है कभी भी तो आप प्रैक्टिस कर सकते हो, कोई भी प्लेलिस्ट में जाके वीडियो देख सकते हो, टॉप वीडियोज़ भी पड़े हुए हैं। और होता क्या है कि कभी कभार मैं ज़्यादा डिफाइन नहीं कर पाता हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं है कि मतलब कि वीडियो बेकार है। आपको क्वेश्चन आंसर आप देखने, देखो मैकेनिकल का कोई भी पेपर देने जा रहे हो आप, अच्छे टॉप टॉप वीडियोस हैं वो देख लीजिए, दो दो सौ वाला, पचास वाला, हंड्रेड वाला, ये सब देख लीजिए, इससे काफ़ी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। फाइनली क्या करना है, पीडीएफ के लिए click here to join, PDF आपको मिलेगी। तो उसमें क्या करना है आपको, आ, लिंक जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी होगी, व्हाट्सअप ग्रुप की भी दे रखी होती है, व्हाट्सअप ग्रुप तो भर के चल रहे हैं अभी हाल फिलहाल में, दो दो ग्रुप है मेरे। बाकी टेलीग्राम पे ज़रूर जुड़ना आप, टेलीग्राम पे पाँच हज़ार से ज़्यादा लोग हैं, ठीक है, वहाँ पे आप जुड़ना, इसकी पीडीएफ वहीं मिलेगी, पीडीएफ मिल जाएगी, कुछ देख लेना आप, ठीक है, बार बार वीडियो कहाँ देखोगे, अब टाइम तो है भी नहीं। तो चलिए, और सभी लोग सब्सक्राइब जरूर करना, उम्मीद बहुत रहती है आपसे, सब्सक्राइब जरूर करना, शेयर ज़रूर करना एक बार प्लीज़ शेयर ज़रूर कर देना, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं भाई, सभी लोग खुश रहिए, अच्छे से एग्जाम दीजिए, बेस्ट ऑफ लक सभी लोगों को। और चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं भाई, जय हिंद जय भारत।